नमस्कार सिटीपोस लाइब में आपका स्वागत है मैं हूँ अनुराग बात करते हैं जेडियू की जिसने जेडियू यानि नितिश कुमार की पार्टी जिसने बंगाल और असम में चुनाओ लड़कर अपनी पैठ बनाने की कोशिश की थी कही न कही राष्टिय पार्टी बनने की राष्टे में जो है वोट जुटा कर एक मजबूत उपस्थिती दर्ज कराने की कोशिश की जेडियू ने लेकिन नतीजा सिफर रहा जी हाम नतीजे की बात कर रहे हैं बंगाल में तो ममता दीदी फिर से सीम बन गई है और असम में फ पाटी का हलचाल हम आपको बताने के लिए बैठे हैं कि उन्होंने कैसा प्रदर्शन किया है बंगाल और असम में हलाकि ये बताएं आपको कि नितीज कुमार इन दोनों ही राज्यों में चुनाव परचार करने के लिए नहीं गए उसके उलट नेता प्रतिपक्स जो बंगाल में उन्होंने मम्ता दीदी का समर्थन किया और आसम में वो बिरोधी फ्रंट के साथ खड़े थे जिस फ्रंट ने हलाकि जीत हासिल नहीं की पर बंगाल में मम्ता दीदी के साथ खड़े थे तो मम्ता दीदी ने परचंड जीत हासिल की तो हम बताते हैं जेडि किया था लेकिन बंगाल में उमिदवार ही उन्हें नहीं मिल रहे थे तो 50 से ज़्यादा उमिदवार उतारने का पुरा ताम जाम के साथ दावा था चुनाओं के वक्त में लेकिन उन्हें उमिदवार ही नहीं मिले बंगाल के जो जेडियू के चुनाओं प्रभारी हैं गुल बिजेपी ने भी अपने आसपास जेडियू को फटकने नहीं दिया बिजेपी जो यहां सयोगी है भी अरकेंदर पर बंगाल में बिजेपी ने कोई भाव नहीं दिया या फिर असम में भी जेडियू को नहीं पूछा यानि नितीज कुमार की पूछ खुद उनकी जो सायोगी पार्टी है उसने नहीं कि उसके बाद जेडियू न कहीं कहीं न कहीं जेडियू ने कोशिच की थी कि ममता दिदी के साथ उनका कुछ गडबनन हो जाए लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो सका अब हम बताते हैं कि क्या कुछ परिनाम हुआ जमानत तक नहीं बचा सके हैं जेडियू के उमिद्वार ये नतीजा जो आया है सामने जेडियू के साथ अगर कहें कि बंगाल में खेला हो गया जी हाँ खेला हो गया खेला हो गया का नारा जो था बंगाल में खेला हो गया तो खेला तो जेडियू के साथ हो ही गया खेला इस कदर हुआ कि जेडियू के जो अमिद्वार थे वो जमानत मी नहीं बचा पाए और तो जेडियू का जग अगर बंगाल में बोट प्रतिसत की बात करें तो सुनकर आप आंकरा भी नहीं समझ पाएंगे 0.02 फिश्दी बोट आया जेडियू को समझ सकते हैं कि एक फिश्दी से भी कम और 0 फिश्दी से भी बहुत ज़्यादा अगर कहा जाए थोड़ा सा ज्यादा तो जेडियू ने ये प्रदरशन किया हम आपको बता रहे हैं जेडियू का क्या हया चाल है थोड़ा सा एक बतार भी देते हैं सीट वाइच की क्या कुछ नतीजे जो वहाँ पर आए तो किसने कितने वोट हासिल किये थोड़ा सा पताते हैं कम से लेकर जाता क्यों चलते हैं हावडा मद्य से बात करें तो अनामिका सिंग को जेडियू ने उतारा था 545 वोट ही वो ला पाई जमुरिया से गोरी संकर बनर जी थे जेडियू उमिद्वार 1484 वोट जुटा लिये और दमदम से संजीवन हजारा को 915 वोट मिले तो इंटाली से नुरूर हुदा जो उमिद्वार थे जेडियू के महज 137 वोट जुटा सके आगे और भी बता देते हैं और सीटों का हल चाल कितने कितने वोट आए हैं कुल जमाव उमिली पर भी जोड़ा जा सकता है जो जेडियू को वोट मिले हलाकि दावा लंबा चोड़ा जरूर था तो चोरंगी सीट से अनीर सिंग को 181 वोट मिले जो कुमार ग्राम से कलावती को 1399 वोट कुलकता पोट से मंजय राय को 175 वोट और इंगलीज बजार से उमादास को 275 वोट हावडा दर्थिन से अमीद घोस को 654 वोट रानी गन से राजकुमार पास्वान को 1609 वोट नलहटी से अमरजीत को 984 वोट चाकुलिया से कामख्य सरकार को 954 वोट और आपने हमने आपको बताया कि क्या-क्या वोट मिले यानि सबसे ज्यादा जो वोट लाने में सफल रहे तो वह कहा जाए राणी गंसे राजकुमार पास्वान जिने जिनने 1609 वोट मिले यानि जो सबसे टॉप पर उमीदवार रहा उसे 1609 वोट मिले तो समझा जा सकता है कि जेडियू का क्या हाल चाल रहा बंगाल के अंदर बंगाल के अंदर दमखम दिखाने का फूरा दावा था लेकिन दावा टाइं टाइं फिस हो गया तो हम आपको बता हमने आपको दिखाया और बताया कि जेडियू जो गई थी बंगाल और असम में अपना दमखम दिखाने उनका दम ही निकल गया तो नितीश कुमार की पाटी को बड़ा जटका का सकते हैं कि बंगाल और असम के अंदर लगा जिस तरह से उन्होंने सोचा था कि कुछ वोट बैंक जुटाएंगे और वहां पर कुछ अच्छे वोट जुटा कर कुछ बेतर प्रदर्शन करेंगे लेकिन नतीजा सिफर रहा तो हम आपको बता रहे थे कि जेडियू का है चल क्या रहा बंगाल और असम के अंदर अगर आपको यह खबर अच्छी लगे तो इसे जरूर लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करना न भूलें धन्यवाद